Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको occupational health के बारे में बताऊंगी। Occupational health क्या होता है, ऐसा कौन सा रूल बना था जिसकी वजह से occupational health जो है वो इंडस्ट्री में रखना कंपलसरी है। Occupational health safety रहता है ये। Occupational health का मतलब होता है जो भी वर्कर इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, जो भी एम्प्लॉय इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, उसे बोलते हैं occupational health. अब आप वो occupational health safety के लिए क्या-क्या रूल्स फॉलो कर रहे हैं जिससे कि किसी भी वर्कर को कोई हार्म ना हो, किसी भी एम्प्लॉय को कोई हार्म ना हो। तो ये occupational health के अंदर क्या-क्या पॉइंट्स आते हैं जिससे हम safety प्रिवेंशन ले सकते हैं, उनके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो occupational health होता क्या है, तो ये मैंने बताया। Occupational health मतलब जो लोग वहाँ काम कर रहे हैं उनके health का ख्याल रखना। अब जो भी हम safety में करते हैं, रिस्क एनालिसिस करते हैं, रिस्क असेसमेंट करते हैं, हज़ार्ड आइडेंटिफिकेशन करते हैं, ये क्यों करते हैं? इसीलिए तो करते हैं कि वहाँ के जो भी लोग काम कर रहे हैं ऐसा ना हो कि किसी भी काम को करते वक्त उन्हें चोट लग जाए। Occupational health जो है वो एक ऐसा मेंटेनेंस है जिसके, जिसमें क्या होता है, फिज़िकल, मेंटल और सोशल वेल। क्या होता है इसमें, हम उनको फिज़िकली भी ठीक रखना है, मेंटली भी ठीक रखना है। ऐसा तो नहीं मेंटली कोई उन्हें टॉर्चर कर रहा हो या प्रेशर डाल रहा हो, वो भी हमें देख के चलना है। और ऐसी कोई भी सिचुएशन क्रिएट तो नहीं हो रही है जिसकी वजह से वो परेशान हो जाए। तो ये देखना occupational health के अंदर आता है। और वहाँ पे रिस्क, कंट्रोलिंग रिस्क हम इसके लिए करते हैं, पूरा हज़ार्ड आइडेंटिफिकेशन भी करते हैं, पीपीईज भी दी जाती हैं उनको ताकि वो सेफ रहें। तो ऑक्यूपेशनल वर्क के साथ साथ, वर्क प्लेस safety के साथ साथ occupational health safety भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर एक्सीडेंट्स ज़्यादा होने लग जाएंगे तो क्या होगा, आपकी कंपनी का तो नाम ख़राब होगा ना, इंडस्ट्री का, कि वहाँ पे वर्कर इतने काम कर रहे थे, उनको चोट लग गई काम करते दौरान, है ना। तो इसलिए ध्यान रखना पड़ता है occupational health का। Occupational health और safety रखने के इम्पोर्टेंस क्या-क्या हैं, इससे क्या होगा, अपने वर्क प्लेस को हम health और सेफ रख पाएंगे। एक safety कल्चर जो है पूरा safety से भरा हुआ एटमॉस्फेयर बना पाएंगे, ठीक है। एक्सीडेंट्स जो हैं उनका प्रिवेंशन कर पाएंगे और इससे क्या होगा, एम्प्लॉयज़ को कोई हार्म नहीं होगा तो फाइनेंशियल बेनिफिट भी मिलेगा हमको, ठीक है। प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज़ होगी और एम्प्लॉयज़ का जो है, अ, मनोबल भी बढ़ेगा, है ना। और कोई भी लीगल मीटिंग होती है तो उसके रिगार्डिंग जो भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो भी आपकी डॉक्यूमेंटेशन प्रिपेयर रहेगी कि क्यों, क्यों रहेगी, क्योंकि आपने तो वो सारे स्टेप्स फॉलो किए हैं ना, लीगल कंप्लायंसेस फॉलो किया है, उसके बाद अपने health, occupational health and safety भी आपने प्रिपेयर करके रखी है, पूरा डॉक्यूमेंटेशन है, तो वो जो भी अगर आपकी कोई मीटिंग होती है, लीगल मीटिंग होती है, तो उसमें भी आपको अप्रिशिएट किया जाएगा, ठीक है।
तो क्या होगा, अगर आप Occupational health and safety रखते हैं तो ऑल ओवर आपके ही वर्क प्लेस को बेनिफिट होगा, ठीक है। आपको प्रमोट किया जाएगा, आपकी कंपनी की तारीफ़ की जाएगी, एप्रिसिएशन मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें, ये बेनिफिट्स और ये इंपॉर्टेंस आपको मिल जाएगा अगर आप Occupational health के ऊपर भी ध्यान देते हैं तो। अब ये भी एक रूल निकला था, ये भी एक एक्ट बना था जिसकी वजह से हम Occupational health and safety रखते हैं। अब ये एक्ट क्यों बना था? क्योंकि पहले के क्या होता था, वर्करों से बारह-बारह घंटे काम करा रहे हैं, उन्हें कोई भी रेस्ट नहीं दे रहे हैं, उनसे मजबूरी में काम करा रहे हैं, ज़बरदस्ती काम करा रहे हैं। वर्कर नहीं चाहता इतनी देर काम करना, उसकी हालत ख़राब हो रही है पर फिर भी काम करा रहे हैं। पहले ऐसा होता था। तो उसके बाद क्या हुआ, एक्ट बने कुछ, जिन एक्ट में ये Occupational health and safety भी शामिल है। तो वो एक्ट कौन सा था मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, ये एक्ट प्रोफेशनल जो था ये बना था 1979 में, ठीक है। तो इस एक्ट के अंदर क्या था, एक बिल बनाया गया जिस जो जिसका क्या नाम था, बिल जो था 168 था। इसमें क्या था, हैरेसमेंट एंड वायलेंस को रिमूव करना था वर्क प्लेस से, कि ऐसा कोई भी हैरेसमेंट या फिर वायलेंस नहीं होना चाहिए वर्करों के खिलाफ वर्क प्लेस पे, ठीक है। तो उससे क्या हुआ, पूरी लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वर्क प्लेस की, वो एम्प्लॉय, सुपरवाइज़र, वर्कर कोई भी हो, भले ही कोई भी हो शामिल, उन सब की safety रखना, Occupational health and safety रखना ज़रूरी है। ऐसा ना हो काम करते वक्त किसी भी पर्सन को कोई भी प्रॉब्लम आए। और ये सब देखना किसका काम है, Fire and Safety ऑफिसर का। तो वो ये देखेगा यहाँ के वर्कर जो हैं उनको भी कोई हार्म तो नहीं हो रहा, ठीक है। तो ये एक्ट इसलिए बनाए गए थे ताकि पहले जो वायलेंस किया जा रहा था, जो हैरेसमेंट हो रही थी, तो वो ना हो सके, इसीलिए इस तरीके का एक बिल पास हुआ। उसके बाद ये एक्ट में चेंज हुआ और अब ये इम्प्लीमेंट किया गया है, इंडस्ट्रीज़ में लागू किया गया है कि अब ऐसा होना चाहिए, कोई भी वर्कर जो है वो अपने वर्किंग आवर्स से ज़्यादा काम नहीं करेगा और उसको कोई भी ज़बरदस्ती उससे काम नहीं करवा सकता है। तो ये क्या है, इस एक्ट में शामिल है। पर्पस क्या था वो एक्ट लाने का? तो पर्पस यही था कि उनकी Health and Safety पर जो भी काम कर रहा है पर्सन, उसकी Health and Safety पर ध्यान रखा जाए। जो भी मशीन पे वो वर्क कर रहा है, जिस भी प्लांट में वो वर्क कर रहा है, वो मशीन का भी रोज़ टेस्टिंग हो, मतलब रेगुलरली देखा जाए उसको कि ऐसा तो नहीं उसमें से कोई ऐसी हैज़ार्डस सिचुएशन क्रिएट हो रही हो जिसकी वजह से किसी भी एम्प्लॉय को, वर्कर को प्रॉब्लम आए, ठीक है। तो ये पर्पस था उस एक्ट को रखने का कि कोई भी काम अगर वो कर रहा है तो उसे कोई चोट ना लगने पाए। ऐसा तो नहीं जहाँ भी वो वर्क कर रहा हो वहाँ से कोई ऐसी हज़ार्डियस सिचुएशन बनी हो, या मान लीजिए कोई भी ऐसी हज़ार्ड आ जाए जो सीधे उनकी हेल्थ पर इफ़ेक्ट करे, तो ये हमें देखना होगा। हमें हमें खुद देखना होगा, जो भी Fire and Safety ऑफिसर रहता है उसे जो इंस्पेक्शन वो करता है वो इसीलिए किया जाता है कि वहाँ से जितने भी हैज़ार्ड्स हैं को जो भी वो ऑब्ज़र्व कर रहा है वो सारा उसका चेकलिस्ट मेंटेन करे और वो सब वो ठीक करा सके, जिसकी वजह से क्या हो किसी भी वर्कर के काम पर कोई इफ़ेक्ट ना पड़े। ठीक है, तो Occupational Health and Safety रखना उतना ही ज़रूरी है जितने और भी चीज़ें फॉलो करना है safety के लिए। तो ये भी उसका एक बहुत बड़ा पार्ट होता है, क्योंकि अगर एक्सीडेंट होता है और किसी भी वर्कर की जान जाती है तो वो इंक्लूड हो जाते हैं आपके एक्सीडेंट्स में और कितने पर्सनस की जान गई उसमें, तो वो अच्छा इंप्रेशन नहीं डालते हैं आपके वर्क प्लेस पे। तो हमें इसीलिए ध्यान रखना होगा Occupational Health and Safety पे। क्योंकि क्या होता है, जो लोग वर्क कर रहे हैं वो कर तो रहे हैं एज अ लेबर, वो वर्क कर रहे हैं, पूरी इंडस्ट्री जो है प्रोडक्शन तो उन्हीं से होगा ना, अगर वो ही काम करना बंद कर दें, उन्हीं को चोट लग जाए तो कैसे प्रोडक्शन होगा आगे, आगे का काम कैसे होगा। तो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है Occupational Health का कि अगर उनकी health पर ध्यान रखा जाए, ऐसा ना हो कि उनसे इतना काम कराओ कि वो मेंटली उनका स्ट्रेस आ जाए, तो इसका भी ध्यान रखना होगा, ऐसा नहीं हो कि वो मतलब बहुत ही काम करने की हालत में ही ना बचे। तो ये सारी चीज़ें ध्यान दी जाती हैं, उनसे कभी भी वर्किंग आवर्स से ज़्यादा काम नहीं कराना चाहिए, पूरा उनकी safety का ध्यान रखना चाहिए। ऐसा होता है बहुत से वर्कर होते हैं जो पीपीज़ नहीं पहनते, काम कर रहे हैं और पीपीज़ नहीं पहन रहे हैं, कोई भी हज़ार्डस सिचुएशन हो, हाइट पर खड़े हैं, बिल्कुल विदाउट हार्नेस जा रहे हैं या कोई भी पीपीज़ नहीं पहने, तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती हैं, उन्हें समझाना पड़ता है, क्योंकि कुछ जो वर्कर्स रहते हैं वो ऐसे रहते हैं कि उनको कोई ध्यान ही नहीं होता है। तो ये क्या होगा, अगर उनको चोट लग जाती है तो जवाब किसे देना होगा, हमें देना पड़ेगा ना, Fire and Safety ऑफिसर को देना पड़ेगा। तो इसलिए उनको ध्यान रखना पड़ेगा उनकी safety का, Fire and Safety ऑफिसर को ही ध्यान रखना पड़ेगा वर्कर्स की safety का। वैसे इसीलिए क्या होता है, वर्कर्स की भी ट्रेनिंग कराई जाती है, उनको सिखाया जाता है कि आप वर्क प्लेस पे काम कर रहे हैं तो इस तरीके से काम कीजिए, ऐसे ध्यान दीजिए, ऐसी छोटी छोटी ट्रेनिंग उनको प्रोवाइड कराई जाए और उन्हें बताया जाए कि अगर आप ऐसे safety रखेंगे तो आप इन इन एक्सीडेंट से बच सकते हैं, तो उनके दिमाग में वो बात आ जाएगी। तो Occupational Health and Safety के लिए हमारे साथ साथ अब मान लीजिए आप Fire and Safety ऑफिसर तो ध्यान रख रहा है पर वर्कर ने नहीं दिया तो क्या होगा। तो ऐसी छोटी छोटी ट्रेनिंग से क्या है, उनको अवेयर कराना है कि ऐसा तुम करोगे तो ऐसा एक्सीडेंट हो जाएगा। तो ये क्या होगा, इससे Occupational Health भी, Health and Safety भी मेंटेन रहेगी और एक्सीडेंट्स भी नहीं होने पाएँगे और वर्कर्स की health पर भी कोई आ, कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ पाएगा। सो, आज ये था Occupational Health के ऊपर, और आपको ये Occupational Health के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। So thank you.